हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सबका स्वागत है। और स्टेट पॉलिटी का एक अंतिम टॉपिक के तौर पर मुख्यमंत्री की क्लास चलेगी। हमारे सिलेबस में राज्यपाल है, राज्यपाल के बाद चीफ मिनिस्टर है। तो चीफ मिनिस्टर राजस्थान में कौन-कौन से रहे हैं, क्या संविधान में क्या इसके बारे में उल्लेख है, किस तरह से मुख्यमंत्री अपनी भूमिका निर्वहन करता है, तो आज इस पर चर्चा करेंगे। बिना समय गवाए हुए ढंग से पढ़िएगा, क्योंकि इस जो क्लास में राजस्थान के आज तक के जो भी मुख्यमंत्री रहे हैं उन सब की डिटेल्स मिलेगी आपको। मुख्यमंत्री या चीफ मिनिस्टर यानी बहुमत दल का नेता होता है, तो ये मंत्रियों का भी मंत्री होता है, इसलिए मुख्यमंत्री है। और इन्हीं के कहने पर मंत्रियों को विभागों का बंटवारा वगैरह होता है। तो पहली बात कि अपन राज्यपाल में भी देखे थे कि दो तरह के कार्यपालिका में जो मुखिया होता है, एक तो होता है वास्तविक और एक होता है नाम मात्र। तो नाम मात्र तो अपन ने क्या बता कि राज्यपाल होता है। दूसरा यदि अपन कहें वास्तविक, तो वास्तविक कार्यपालिका का जो हेड होता है वो कौन होता है, मुख्यमंत्री होता है। तो <clears throat> संवैधानिक मुखिया, तो संविधान के तौर पर मुखिया माना जाता है राज्यपाल, <clears throat> और दूसरा वास्तविक मुखिया होता है CM है, उसके साथ में मंत्रिपरिषद जो उसके साथ कार्य करती है। और राज्यपाल इन्हीं के ये अधीनस्थ होते हैं इनके, और इन्हीं के माध्यम से पूरे राज्य का प्रशासन और कार्यपालिका को नियंत्रित करता है। जनवरी 1950 को CM पद सृजित किया गया। तो <clears throat> 26 जनवरी 1950 को संविधान पूर्ण रूपेण लागू हुआ, लेकिन 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रपति के साथ ही CM पद का पद का सर्जन हुआ। अनुच्छेद 164 में देखो, ये ध्यान रखना, 163 में तो क्या लिखा हुआ है कि राज्यपाल के सहयोग के लिए एक मंत्री परिषद होगी और मंत्री परिषद का मुखिया कौन होगा, मुख्यमंत्री होगा। तो 164 में क्या लिखा हुआ है, 164 में लिखा हुआ है कि विधानसभा में बहुमत दल का नेता को राज्यपाल CM के पद पर नियुक्त करेगा। राज्यपाल के पद की नियुक्ति का उल्लेख कनाडा से लिया गया है। <clears throat> तो CM का जो CM की नियुक्ति कौन करेगा, राज्यपाल करेगा। और राज्यपाल को लगता है कि साहब ये बहुमत दल का नेता है, तो उसे मुख्यमंत्री के लिए क्या करेगा, नियुक्त करेगा, अपॉइंटमेंट करेगा। मुख्यमंत्री बनने की शर्त क्या होती है कि दोनों सदन, देखो अब एक और चीज ये भी ध्यान रखना, चाहे विधान परिषद हो, विधान परिषद और एक होती विधानसभा, इन दोनों में से किसी भी व्यक्ति का मुख्यमंत्री के तौर पर आप नियुक्त कर सकते हो। तो या तो विधानसभा का हो चाहे विधान परिषद का हो, लेकिन एक ऐसा व्यक्ति भी जो इन दोनों का सदस्य न होते हुए भी मुख्यमंत्री बन सकता है।
लेकिन छह महीने तक। कितने महीने तक? छह महीने तक। तो विधान परिषद या विधानसभा का सदस्य हो तो बहुमत दल के नेता के तौर पर उसे मुख्यमंत्री नियुक्त कर सकते हैं। दोनों सदनों में से किसी एक सदन का सदस्य होना चाहिए, यदि नहीं है तो अधिकतम छह माह तक इस पद पर रह सकता है। अन्य मंत्रियों की नियुक्ति CM की सलाह पर राज्यपाल करेगा। तो CM जिसको मंत्री बनाना चाहता है <clears throat> उसको राज्यपाल को सलाह देगा कि साहब इस व्यक्ति को ये मंत्री बनाना है, तो वो फिर राज्यपाल उसे मंत्री नियुक्त करता है। तो वो CM की सलाह पर होता है। CM बनने के लिए क्या क्या योग्यता होनी चाहिए? भारत का नागरिक होना चाहिए, दूसरा 25 वर्ष न्यूनतम उसकी आयु होनी चाहिए। कितनी वर्ष? 25 वर्ष उसकी न्यूनतम आयु होनी चाहिए। विधानमंडल का सदस्य होना चाहिए। विधानमंडल के अंदर कौन आ सकता है? विधान परिषद हो सकती है, विधानसभा हो सकती है। शपथ कौन दिलाएगा? राज्यपाल द्वारा पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई जाती है। तो <clears throat> CM बनने के लिए 25 वर्ष, भारत का नागरिक तो है ही है, 25 वर्ष, उसके साथ साथ में और क्या, <clears throat> विधानमंडल या विधान परिषद, विधानसभा या विधान परिषद का सदस्य होना चाहिए। और शपथ कौन दिलाता है? राज्यपाल। राज्यपाल दिलाता है और पद और गोपनीयता की शपथ दिलाता है। इसका कार्यकाल कितना होता है? सामान्य तौर से कह सकते हैं 5 वर्ष, लेकिन राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत रह सकता है। बहुमत दल जैसे बहुमत हटा तो मुख्यमंत्री भी नहीं रहता है, तो जब तक राज्यपाल के प्रसाद मिले तो अनिश्चित उनका वेतन विधानमंडल द्वारा निर्धारित किया जाता है। विधानमंडल जितना उसका वेतन निर्धारित करेगी <clears throat> उतना उसका वेतन होगा। फिर मुख्यमंत्री के कार्य एवं शक्तियां, मुख्यमंत्री क्या क्या कार्य होते हैं? तो पहला है मंत्री परिषद के संदर्भ में। राज्य में जितने भी मंत्री बनेंगे तो वो मुख्यमंत्री के द्वारा ही बनेंगे। मुख्यमंत्री जिस व्यक्ति को कह दे ये मंत्री बनेगा तो वो या तो विधानसभा या विधान परिषद का सदस्य होना चाहिए, यदि नहीं हो तो छह महीने के भीतर उसकी सदस्यता लेना अनिवार्य होता है। उसके बाद में वो राज्यपाल को कहेगा कि फला व्यक्ति को मंत्री बनाना है, तो फिर राज्यपाल उसे मंत्री नियुक्त करता है। तो <clears throat> CM मंत्रिपरिषद, तो CM मंत्रिपरिषद का क्या होता है? निर्माता होता है। CM की सलाह पर ही मंत्रिपरिषद का गठन किया जाता है। CM के परामर्श से ही राज्यपाल मंत्रिपरिषद का गठन करता है। मंत्रियों के विभागों का बंटवारा भी कौन करता है? मुख्यमंत्री करता है। मुख्यमंत्री कहेगा कि फला व्यक्ति को वो विभाग दिया जाता है, श्रम विभाग दिया जाता है, चाहे कृषि मंत्रालय दिया जाता है, तो वो सब उस विभाग का वितरण एवं फेरबदल कौन करता है? मुख्यमंत्री करता है। यदि किसी मंत्री से मतभेद की स्थिति में उसे त्याग पत्र भी मांग सकता है, और यदि वो त्याग पत्र नहीं देता है तो राज्यपाल से मंत्री पद से बर्खास्त करवा सकता है। मंत्री परिषद की बैठक की अध्यक्षता करता है। मंत्री परिषद यानी कैबिनेट मिनिस्टर वगैरह सब जब भी मीटिंग्स होती है तो उसकी अध्यक्षता कौन करता है? चीफ मिनिस्टर करता है। बैठकों की कार्य योजना, उसका समय एवं स्थान निर्धारित करता है। वह सभी मंत्रियों के क्रियाकलापों का नियंत्रण करता है, निर्देशन करता है और साथ साथ में उसका मार्गदर्शन भी करता है। स्वयं त्यागपत्र देकर पूरी मंत्री परिषद को भंग कर सकता है। CM जो लगता है तो खुद त्यागपत्र देगा तो साथ साथ में जो भी मंत्री परिषद होती है उसका भी त्यागपत्र हो जाता है, वो भी भंग हो जाती है। राज्यपाल के संदर्भ में मैंने जब राज्यपाल करवाया था तो एक आर्टिकल होता था 167, 167 कि मुख्यमंत्री का दायित्व होता है कि जब राज्यपाल चाहे उस समय उसको प्रशासनिक, राज्य की जो भी प्रशासनिक जानकारी होती है उसको देना आवश्यक होता है। तो CM राज्यपाल व मंत्री परिषद के बीच एक कड़ी होता है, मंत्री परिषद एवं राज्यपाल, इन दोनों के बीच की कड़ी कौन होता है? CM होता है। अनुच्छेद 167 मुख्यमंत्री का कर्तव्य होता है राज्यपाल के प्रति कि राज्य सरकार के जो भी प्रशासन एवं विधायन से संबंधित सूचना मांगे तो राज्यपाल को उपलब्ध करवाए। किसी विषय पर केवल मंत्री ने विचार किया है तो राज्यपाल CM को इस विषय को संपूर्ण मंत्री परिषद के सामने रखने को कहता है। मतलब सीधी सी बात है कि किसी विषय पर केवल मंत्री ने ही विचार किया है तो उस विषय को CM यानी मुख्यमंत्री को कहेंगे कि साहब ये आपकी मंत्री परिषद है उसके समक्ष रखा जाए। बड़े पदाधिकारियों की नियुक्ति हेतु CM राज्यपाल की सलाह देता है। जैसे बड़े पद आरपीएससी के चेयरमैन नियुक्त करना हो तो राज्यपाल करता है, लेकिन किसकी सलाह पर? मंत्री परिषद या CM की सलाह पर। राज्य विधानमंडल के संबंध में विधानमंडल में सत्र बुलाने हेतु राज्यपाल को सलाह दे सकता है। विधानमंडल चल रहा है, बोलेगा साहब इसमें सत्र बुलाना है, तो राज्यपाल को सलाह दे सकता है। वह राज्य विधानसभा को भंग करने की सलाह दे, दे सकता है कि साहब बहुमत नहीं है, आप विधानसभा को भंग कर दीजिए। सदन के पटल पर राज्य सरकार की नीतियों को रखता है। राज्य सरकार की जो भी नीतियां होती तो वो विधानसभा में रखता है या सदन के पटल पर रखता है। कौन? मुख्यमंत्री। अन्य क्या भूमिका होती है? रा, रा, राज्य जो आयोजना मंडल होता है, आयोजन मंडल होता है, उसका अध्यक्ष होता है कौन? CM. अंतर्राज्यीय परिषद अनुच्छेद 263, उसमें लिखा गया है कि अंतर्राज्यीय परिषद का गठन किया जाएगा तो राज्यों के मध्य यदि कोई विवाद है उसका सुलटारा करने के लिए अंतर्राज्यीय परिषद जैसी गठन होता है तो उसमें उसमें कौन भागीदार लेता है? CM भागीदारी होती है, CM भागीदार लेता है। नीति आयोग की जो शासी परिषद होती है, गवर्निंग काउंसिल, उसका नेतृत्व करता है राज्य की तरफ से। राज्य सरकार का प्रमुख प्रवक्ता होता है। राज्य लोक सेवा का राजनैतिक मुखिया होता है। देखो दो तरह के मुखिया होते हैं, प्रशासनिक मुखिया और दूसरा होता है राजनैतिक मुखिया। प्रशासनिक मुखिया तो कौन हो गए? मुख्य सचिव सीएस। जबकि राजनैतिक मुखिया कौन हो गए? CM यानी चीफ मिनिस्टर हो गया। राज्य का मुखिया होने के नाते जनता की शिकायतों को सुनता है कौन?
मुख्यमंत्री, और उसको निर्देश भी देता है। उप मुख्यमंत्री, देखो मुख्यमंत्री होता है सामान्य तौर से संविधान में कहीं नहीं लिखा वो उप मुख्यमंत्री, जो <coughs> डिप्टी CM होता है, चीफ मिनिस्टर होता है, उसका संविधान में कहीं भी उल्लेख नहीं किया गया है, लेकिन फिर भी अभी तक पांच उप मुख्यमंत्री हुए। पहला है टीकाराम पालीवाल, सन उन्नीस सौ बावन से चौवन तक मुख्यमंत्री थे उस समय जयनारायण व्यास। हरिशंकर भाभड़ा, सबसे लंबा कार्यकाल था हरिशंकर भाभड़ा का, सबसे लंबा कार्यकाल हरिशंकर भाभड़ा का 1993 से 1998 तक। उस समय CM कौन थे? भैरव सिंह शेखावत के समय हरि सिंह भाभड़ा सबसे लंबे कार्यकाल तक क्या रहे थे? डिप्टी CM रहे थे। फिर बनवारी लाल बैरवा 2002 से 2003 के मध्य रहे थे। उस समय अशोक गहलोत के कार्यकाल में तीन क्या रहे हैं? डिप्टी CM रहे हैं। कौन कौन? बनवारी लाल बैरवा, कमला बेनीवाल और सचिन पायलट। कमला बेनीवाल जो अशोक गहलोत का 2003 से 2008 के मध्य का जो कार्यकाल था उसमें शामिल रहे थे। सचिन पायलट 2008 से 2020 के मध्य, सॉरी 2018 से 2020 तक रहे, दो साल तक रहे थे, लेकिन बाद में डिप्टी CM से उन्होंने हट गए थे। तो अभी तक पांच रहे हैं, टीकाराम, हरिशंकर भाभड़ा, बनवारी लाल बैरवा, कमला बेनीवाल और लास्ट में सचिन पायलट। तो पांच अभी तक क्या रहे हैं? डिप्टी CM रहे हैं। फिर अपन बात करते हैं इन्हीं डिप्टी सीएमओ की। और फिर मुख्यमंत्री के कुछ मेन मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन कौन से हैं कि राजस्थान के प्रथम मनोनीत मुख्यमंत्री कौन थे? हीरालाल शास्त्री। तो <clears throat> ICS अधिकारी भी राजस्थान के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, सीएच वेंकटाचारी। फिर प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री इलेक्टेड उन्नीस सौ बावन में कौन थे? टीकाराम पालीवाल। पहले बार जब इलेक्शन हुए तब निर्वाचित मुख्यमंत्री बने टीकाराम पालीवाल। सर्वाधिक कार्यकाल था मोहनलाल सुखाड़िया का सत्रह वर्ष। बहुत महत्वपूर्ण बात है, ध्यान रखना। मोहनलाल सुखाड़िया सत्रह वर्ष तक क्या रहे थे? CM रहे थे। न्यूनतम कार्यकाल हीरालाल देवपुरा सोलह दिन रहे थे, हीरालाल देवपुरा। प्रथम अल्पसंख्यक मुख्यमंत्री बरकतुल्ला खां, जो अपने पद पर रहते हुए मृत्यु हो गई थी। और इन्हीं के काल में भारत पाकिस्तान का युद्ध 1971 हुआ था, उन्नीस सौ इकहत्तर। तो उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पाक के युद्ध के समय भी कौन थे? बरकतुल्ला खां। और इनके पद पर रहते हुए क्या हुई थी? मृत्यु हुई थी। प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री नाइनटीन सेवेंटी सेवन, उन्नीस सौ सतहत्तर के समय भैरव सिंह शेखावत की पहली बार गैर कांग्रेस सरकार बनी थी, भैरव सिंह शेखावत की। पहली महिला मुख्यमंत्री बनी थी वसुंधरा राजे, ये तो सबको पता है। भारत पाक युद्ध 1971 के समय वो मुख्यमंत्री बरकतुल्ला खां अपने पद पर रहते हुए इनकी मृत्यु हुई थी। आपातकाल के समय 1975 आपातकाल के समय मुख्यमंत्री कौन थे? हरिदेव जोशी, ये ध्यान रखिएगा। आपातकाल के समय कौन थे? हरिदेव जोशी। आपातकाल के समय जोश की आवश्यकता थी तो हरिदेव जोशी याद रह जाएगा। प्रथम अनुसूचित जाति से मुख्यमंत्री यानी एससी से, शेड्यूल कास्ट से थे जगन्नाथ पहाड़िया, तो ये याद रखना। मुख्यमंत्री दूसरे राज्य में राज्यपाल रहे, ऐसे मुख्यमंत्री जो दूसरे राज्यों में भी राज्यपाल के तौर पर भूमिका निभाई तो हरिदेव जोशी थे, मोहनलाल सुखाड़िया रहे, जगन्नाथ पहाड़िया रहे और शिवचरण माथुर रहे। ये ध्यान रखना, चार लोग थे तो राजस्थान के CM रहे, बाद में क्या बने? गवर्नर बने किसी अन्य राज्य के, यानी राज्यपाल बने। जोशी, सुखाड़िया, पहाड़िया और माथुर। मुख्यमंत्री राजस्थान प्रशासनिक सुधार आयोग के अध्यक्ष रहे, उनका नाम था शिवचरण माथुर। शिवचरण माथुर ऐसे CM थे जो क्या राजस्थान प्रशासनिक सुधार आयोग के भी अध्यक्ष रहे थे। मुख्यमंत्री नियुक्त होने से पूर्व विधायक ही नहीं थे, यानी उनकी सदस्यता था ही नहीं। बाद में क्या मिली सदस्यता मिली, वो थे जयनारायण व्यास और अशोक गहलोत। दो ऐसे हैं मुख्यमंत्री जिन्होंने नियुक्त होते समय कोई भी विधायक नहीं थे, पूर्व विधायक नहीं थे। मुख्यमंत्री जिनमें से एक राज्यपाल द्वारा दो दो बार शपथ दिलाई गई, गुरुमुख निहाल सिंह ने मोहनलाल सुखाड़िया को दो बार शपथ दिलाई थी। और ये गुरुमुख निहाल सिंह सबसे लंबे सर्वाधिक कार्यकाल के क्या थे? राज्यपाल थे। और मोहनलाल सुखाड़िया सर्वाधिक लंबे काल के CM थे। मुख्यमंत्री एमएलए चुनाव नहीं हारे, ऐसे मुख्यमंत्री जो आज तक विधानसभा का चुनाव हारे ही नहीं, वसुंधरा राजे। मुख्यमंत्री जो राज्यसभा के सदस्य रहे, राज्यसभा ये ध्यान रखना, हाउस ऑफ स्टेट्स यानी राज्यसभा के सदस्य रहे जयनारायण व्यास और भैरव सिंह शेखावत। ये दोनों ऐसे व्यक्ति थे जो राज्यसभा के सदस्य रहे थे, जयनारायण व्यास और भैरव सिंह शेखावत। मुख्यमंत्री जो लोकसभा के सदस्य रहे, हीरालाल शास्त्री रहे थे, वसुंधरा राजे रही थी और अशोक गहलोत रहे थे। मुख्यमंत्री जो राज्य विधानसभा अध्यक्ष रहे, यानी जो अपन राजस्थान की जो विधानसभा है उसके अध्यक्ष रहे, उनका नाम था हरिदेव हीरालाल देवपुरा, हीरालाल देवपुरा। मुख्यमंत्री जो केंद्र में मिनिस्टर रह चुके हैं, वसुंधरा और अशोक गहलोत। मुख्यमंत्री जो उप मुख्यमंत्री भी रहे, टीकाराम पालीवाल, जो उप मुख्यमंत्री भी रहे और मुख्यमंत्री भी रहे। सर्वाधिक उप मुख्यमंत्री किसके कार्यकाल में रहे थे? तो अशोक गहलोत के काल में तीन उप मुख्यमंत्री रह चुके हैं, बनवारीलाल बैरवा, कमला बेनीवाल और तीसरा सचिन पायलट। तो ये अशोक गहलोत के काल में सर्वाधिक क्या रहे थे? उप मुख्यमंत्री रहे थे। राजस्थान के प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री कौन थे? भैरव सिंह शेखावत थे। तो ये मोटे तौर से आप ध्यान रखिएगा।
फिर है राजस्थान के उप मुख्यमंत्री, हालांकि मैंने पहले बता दिया था, फिर भी टीकाराम पालीवाल उस समय जयनारायण व्यास थे, हरि सिंह भाबड़ा, हरिशंकर भाभड़ा भैरव सिंह शेखावत के समय थे और सर्वाधिक लंबी अवधि तक रहे थे 1993 से 1998 तक। राजस्थान के उप मुख्यमंत्री, राजस्थान के विधानसभा अध्यक्ष भी रहे। हरिशंकर भाभड़ा राजस्थान विधानसभा के अध्यक्ष भी रहे। यदि एग्जाम में ऐसा प्रश्न आ जाए, ऐसे कौन से उप मुख्यमंत्री थे जो राजस्थान विधानसभा के अध्यक्ष भी रहे? हरिशंकर भाभड़ा। बनवारीलाल बैरवा लोकसभा सांसद भी रहे, ये ध्यान रखना, लोकसभा सांसद भी रहे, साथ में अशोक गहलोत के काल में उप मुख्यमंत्री भी रहे। कमला बेनीवाल राजस्थान सरकार की पहला महिला मंत्री थी मोहनलाल सुखाड़िया के समय। ये जो कमला बेनीवाल थी त्रिपुरा, गुजरात और मिजोरम की राज्यपाल भी रह चुकी थी। अशोक गहलोत के काल में क्या रही थी? उप मुख्यमंत्री। सचिन पायलट 2018 से 20 तक रहे, केंद्र सरकार में मंत्री रहे, संचार एवं प्रौद्योगिकी मंत्री, वर्तमान में टोंक से विधायक है और अशोक गहलोत के समय क्या रहे थे ये? उप मुख्यमंत्री। और राजस्थान में राष्ट्रपति शासन किसके काल में लगा था? चार बार लगा था, छियासठ सतहत्तर, सड़सठ सतहत्तर, अस्सी और बारानवे, चार बार लगा था। पहला लगा था किसके समय? तो पहला लगा था मोहनलाल सुखाड़िया के समय, दूसरा लगा था वेद हरि हरिदेव जोशी के समय, तीसरा लगा था भैरव सिंह शेखावत के समय और चौथा लगा था भैरव सिंह शेखावत के समय। तो M H B S in Bhairon Singh Shekhawat, M H M का मतलब मोहनलाल सुखाड़िया, हरिदेव जोशी, भैरव सिंह शेखावत और भैरव सिंह शेखावत। अब आपसे पूछेंगे उस समय राज्यपाल कौन थे? तो पहले के समय राज्यपाल कौन थे? संपूर्ण। कौन थे? संपूर्णानंद। दूसरे के समय कौन थे? तो ध्यान रखना वेदपाल त्यागी, वेद वेदों को पढ़कर त्याग दिया। तीसरे के समय अब तिलक निकालो, तिलक निकालकर रेडी हो जाओ। तो संपूर्ण वेद पढ़कर तिलक लगाओ और रेडी हो जाओ। तो संपूर्णानंद, वेदपाल त्यागी, रघुकुल तिलक और एम चन्ना रेड्डी, ये क्या थे? राज्यपाल। और मुख्यमंत्री पूछे तो पहले के मोहनलाल सुखाड़िया, दूसरे के समय हरिदेव जोशी, तीसरे के समय भैरव सिंह और चौथे के समय भैरव सिंह शेखावत। तो ये चारों बातें आप ध्यान रखिएगा, एक बार वापस देख लो इनको। सबसे लंबा कौन सा लगा था? चौथा राष्ट्रपति शासन था जो एक साल के आसपास लगा था। पहला 13 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ से 26 अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ तक लगा था और उस समय मुख्यमंत्री थे मोहनलाल सुखाड़िया और <clears throat> Sampurnanand राज्यपाल थे।
30 अप्रैल 1977 से 21 जून 1970 तक वेदपाल त्यागी राज्यपाल थे, उस समय हरिदेव जोशी CM थे। 17 फरवरी 1980 से 5 जून 1980 तक रघुकुल तिलक राज्यपाल के रूप में और भैरव सिंह शेखावत चीफ मिनिस्टर के रूप में। भैरव सिंह शेखावत की बर्खास्ती हुई थी, ध्यान रखिएगा। 15 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे से 3 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे तक एम चेन्ना रेड्डी राज्यपाल थे और भैरव सिंह शेखावत क्या थे, चीफ मिनिस्टर थे। फिर अपन मुख्यमंत्रियों के नाम याद रखना, और यहाँ इंपॉर्टेंट चीज है, आपको क्रम पूछ सकते हैं। तो क्रम में पहले हीरालाल शास्त्री थे, ये तो सबको पता है, हीरालाल शास्त्री, सी एच वेंकटाचार्य और जयनारायण व्यास, तीनों तो याद रहेंगे ही रहेंगे क्योंकि ये क्या थे, मनोनीत थे। उसके बाद टीकाराम पालीवाल पहले निर्वाचित बने। हीरालाल शास्त्री, सी एच, ये आईसीएस अधिकारी थे, यानी सिविल सेवा के अधिकारी थे। और तीसरा जयनारायण व्यास। जयनारायण व्यास क्या थे, मनोनीत भी थे और निर्वाचित भी थे, ठीक है। फिर अब सबसे लंबा कार्यकाल, अब यहां से आपको याद करना, मोहनलाल सुखाड़िया चौवन से सड़सठ तक, चौवन से, अच्छा पहला इनका कार्यकाल चौवन से सत्तावन, आईएनसी मतलब ये सारे कांग्रेस के ही थे। फिर मोहनलाल सुखाड़िया का दूसरा कार्यकाल सत्तावन से बासठ, फिर तीसरा कार्यकाल बासठ से सड़सठ। ये सबसे युवा मुख्यमंत्री भी थे मोहनलाल सुखाड़िया, आधुनिक राजस्थान के निर्माता भी कहते हैं मोहनलाल सुखाड़िया को। फिर राष्ट्रपति शासन लगा सड़सठ के अंदर, फिर आया मोहनलाल सुखाड़िया वापस। अब देखो बरकतुल्ला खां, भारत पाक के युद्ध के समय 9 जुलाई उन्नीस सौ इकहत्तर से 11 अगस्त उन्नीस सौ तिहत्तर तक इनकी पद पर रहते हुए मृत्यु हुई थी और पहले अल्पसंख्यक मुख्यमंत्री भी थे। फिर बने हरिदेव जोशी। हरिदेव जोशी के बाद में राष्ट्रपति शासन लगा, फिर भैरव सिंह शेखावत बने, फिर राष्ट्रपति शासन लगा। अब यहां आपको ध्यान रखना है, भैरव चढ़ियो पहाड़ माथे, या ऐसे कर लो भैरव चढ़ियो पहाड़ माथो जो, भैरव चढ़ियो पहाड़ माथो देव जो माथो जो, माथो देव जो माथो जो, माथो देव जो माथो जो, माथो देव जो माथो जो। जगन्नाथ पड़े भैरव चढ़ियो पहाड़ माथे, भैरव चढ़ियो पहाड़ माथे, माथो देव जो माथुर, हीरालाल देवपुरा, हरिदेव जोशी, फिर वापस माथुर आएगा, फिर वापस जोशी आएंगे और फिर वापस भैरव सिंह शेखावत आएंगे। तो ध्यान रखना, भैरव चढ़ियो पहाड़ माथे माथो देव जो माथो जो, माथो देव जो माथो जो। फिर वापस भैरव सिंह शेखावत, फिर अशोक गहलोत, वसुंधरा, फिर गहलोत, फिर वसुंधरा, फिर गहलोत, ठीक है। तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रखना इनके क्रमों के बारे में।
तो ये मोटे तौर से अपने मुख्यमंत्रियों की बात हुई। <clears throat> मोटे तौर से आपको आर्टिकल 167 ध्यान रखना है जिसमें मुख्यमंत्री का दायित्व दिया गया है। राष्ट्रपति शासन ध्यान रखना है, इनका क्रम ध्यान रखना है कि किस क्रम में कौन थे। एक बार क्रम वापस देख लो, कुछ नहीं है। सबसे पहले तो तीन तो आपको याद ही है, क्या? हीरालाल शास्त्री, सी एच वेंकटाचार्य और जयनारायण व्यास। पहले निर्वाचित टीकाराम पालीवाल, फिर जयनारायण व्यास। अब मोहनलाल सुखाड़िया से शुरू हो जाओ, मोहनलाल, फिर मोहनलाल, फिर मोहनलाल। मोहनलाल तो है ही, मोहनलाल के बाद में फिर बरकतुल्ला खां, हरिदेव जोशी। हरिदेव जोशी कितनी बार बनते हैं? एक बार बनते हैं, दो बार बनते हैं, फिर तीसरी बार और बनते हैं। तो यहां से अब आपको याद करना, भैरो चढ़ियो पहाड़ माथे, माथो देव जो, माथो देव जो, माथो जो। और फिर वापस भैरव सिंह शेखावत आएंगे, फिर अशोक वसुंधरा, अशोक वसुंधरा, अशोक। वर्तमान में अशोक जी कार्य कर रहे हैं और राष्ट्रीय कांग्रेस यानी कांग्रेस के हैं, कांग्रेस के बहुमत दल के नेता के तौर पर कार्य कर रहे हैं। तो ये अपनी क्लास किसकी थी? सीधे से बात है, अपनी क्लास थी मुख्यमंत्री के ऊपर। मोटे तौर से फैक्ट्स मैंने शामिल किए हैं। इस क्लास को एक बार वापस देखिएगा, इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, उसको देखिएगा। और क्लासें हैं उसको थोड़ा लाइक कीजिएगा, है ना, ताकि अधिकतर हमारा आपके साथ में इंटरेक्ट क्या होता है, आपके लाइक्स कमेंट्स पढ़कर इंटरेक्ट होता है, तो आप इसको ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा। क्लास जो ट्वेल्थ लेवल का जो सीईटी का एग्जाम्स है उसके लिए ये सफिशिएंट है, आप अच्छे से पढ़िएगा, मेहनत कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much.